वर्सिस सुरोलंका सीरीज 2022 का खेला जा रहा है, दूसरे टेस्ट मैच, दूसरे टेस्ट मैच का पहला दिन और पहले दिन का दूसरा सेशन जहां पर सुरोलंका की टीम हमें इस वगत स्ट्रॉंग पॉसिशन में दिखाई दे रही है, सिरोलंका का स्कोर 183 विकेट की नुकसा पहले सेशन के अंदर 96 विकेट गिरी दूसरी विकेट गिर सकती थी, लेकिन ये है कि बाबर आजम ने कहले दूसरे सेशन के लास्ट मुमिंट्स के अंदर जाकर कैच को ड्रॉप किया, एंजलो मैथ्यूज का कैच उन्होंने ड्रॉप किया, जिसकी वज़ा से इस वक्त ए कि विकेट गिरी हुई ये टीम सुरलंका की और इस सेशन के अंदर जो प्लेयर आउट हुए, वो कप्तान दुमित कुरनारतने आउट हुए, जो के गेन को पॉइंट के फिल्डर के हाथो खेल बैठे है और पॉइंट के फिल्डर ने लिया एक असान सा क्या आच रिवर स् सिचुशन को अगर देखा जाए, उशादा फरनेंडो 50 रंज बना कर आउट हुए, पहले सेशन के अंदर पहले ही सेशन के अंदर रन आउट हुए, कुशाल मेंडिस, दुमित कुरनारतने ने 40 रंज बनाए, नवेगेनु का सामना किया वो अभी नॉट आउट हैं, जबक बिललागे असीथा फरनेंडो का भियान है बले बाजी करने के लिए, अगर बॉलिंग की बात की जाए, तो पाकिस्तान की तरफ से दो विक्टे अभी तक लिए हुई है, एक विकेट यासर ने, एक विकेट मुहमद नवाज ने, पार्टनर्शिप्स को अगर देखा जाए तो पहली विकेट 92 के स्कोर पर, दूसरी विकेट 96 के स्कोर पर गिरी, लेकिन उसके बाद एक सटरंश की पार्टनर्शिप इन दोनों ही प्लेयर्स ने लगा रखी है, इस मैस की इंपॉर्टन्स के अगर बात की जाए, तो दोस्तों ये अगला मुकाब्दा काफी इंपॉ पाकिस्तान की लेकिन अगर वो इस मैच को ड्रॉ करते तो फिर नमर तीन पर ही बने रहेंगे आपर उनकी विन परसंटेज की अगर बात की जाए तो दोस्तों वो पच्छपन की रहेगी तो देखते हैं अब इस मैच का हाल क्या बनने वाला है जहां 180 है स्कोर तीन के नुकसा करना इतना आसान नहीं रहेगा